ये बात उन दिनों की है, जब बुद्ध मरवन में अपना समय व्यतीत कर रहे थे। इस समय तक बुद्ध की प्रसिद्धी दूर दूर तक फैल चुकी थी। बहुत दूर दूर से लोग अपनी चिंताओं और परेशानियों का समाधान खोजने के लिए उनके पास आते थे। ऐसे ही एक दिन जब बुद्ध मरवन में अपने शिश्यों को प्रवचन दे रहे थे तो एक अधेड उम्र का व्यक्ति अपने 21 वर्ष के पुत्र को अपने साथ लिए बुद्ध की तरफ चला आ रहा था। जब यह प्रवचन स्थल के पास पहुँच गए तो एक नजर उ पाई हुई थी, मौसम बहुत सुहाना था और तरह तरह के पक्षियों की आवाजें गूंज रही थी, ऐसा नजारा देखकर उस व्यक्ति को अंदर से असीम शान्ती महसूस हो रही थी, इसके बाद बुद्ध ने उस व्यक्ति से आने का कारण पूछा, तो इस पर व्यक्त इसका स्वभाव भी काफी चिड़-चिड़ा हो गया है, अगर हम इससे कुछ भी कहते हैं, तो यह हमारी छोटी-छोटी बातों पर गुस्सा हो जाता है, इसके देखने की क्षमता भी उम्र से पहले ही कमजोर हो गई है, और इसके बाल भी सफेद पढ़ने लगे हैं, इतन कुछ औशद ही दी, और कहा, अपने पुत्र को तनाव कम लेने के लिए कहो, वो अपने दिमाग में बहुत अधिक तनाव लेता है, इसलिए उसकी ऐसी हालत हो गई है, लेकिन मुझे उनके बहुत समझाने के बाद भी तनाव का मतलब समझ नहीं आया, मुझे नहीं पता कि तनाव होता क्या है, ये किन कारणों से आता है और उसे कैसे अपने पुत्र के दिमाग से निकालू, लेकिन मुझे सबसे पहले तो ये समझना है कि तनाव होता क्या है, इसलिए तथागत मैं आपके पास आया हूँ, कृपया आप मेरी समस्या का समाधान कीजिए, ये सुन विधी करने के पश्चात बुद्ध उस व्यक्ति से कहते हैं, तनाव लेना तो कोई नहीं चाहता, लेकिन फिर भी ये तनाव लोगों के दिमाग को दीमक की तरह पकड़ लेता है, और व्यक्ति जान भी नहीं पाता कि वह तनाव में जी रहा है, लेकिन अगर व्यक्ति तन जो कि तनाव होता क्या है, जब भी कोई व्यक्ति कोई काम कर रहा होता है, लेकिन उसका मन कहीं दूर भटक रहा होता है, कल्पनाओं में होता है, तो उसके शरीर और मन के बीच एक दूरी पैदा हो जाती है, यह दूरी जितनी अधिक होगी, व्यक्ति उतनी ही ज्यादा ब प्रसन्ता से क्यों भर जाता है जबकि उसने तो अपने शरीर को ठकाया है लेकिन समझने वाली बात ये है कि खेलते समय मन और शरीर एक साथ पूरी तरह से उस खेल में केंद्रित होते हैं जिससे शरीर और मन के बीच दूरी पैदा नहीं होती और कोई तनाव पैदा नहीं हो लेकिन हमारा मन कहीं दूर कल्पनाओं में भटक रहा होता है, जिससे शरीर और मन के बीच एक दूरी पैदा हो गई और तनाव ने जन्म ले लिया। मुख्य कारणों में सबसे पहला कारण है अती महत्वा कांक्षी होना। महत्वा कांक्षी होना अच्छी बात है, लेकिन क्या कभी आपने इस बात पर ध्यान दिया है कि इनसान के लक्ष्य कभी पूरी ही नहीं होते। उसका एक लक्षे पूरा हुआ नहीं कि वह दूसरे की तरफ भागने लगता है। दूसरा पूरा हुआ तो तीसरे की तरफ और इस तरीके से वो अपने लक्षियों को पाने के लिए जिन्दगी भर गोल-गोल घूमता रहता है। इसलिए जो व्यक्ति अति महत्वा कांक्षी होता है, जिसने बड़े-बड़े लक्ष बनाएं होते हैं, वह वर्तमान में कभी रही नहीं पाता। उसका मन सदैव भविष्य की योजनाएं बनाने में ही व्यस्त रहता है। उसका शरीर तो वर्तमान में रहता है, लेकिन मन भविष्य में ही रहता है, जिससे मन और शरीर के बीच दूरी पैदा हो जाती है और वह तनाव भरी जिन्दगी जीने लगता है। बुद्ध के मुँ से यह बात सुन उस लड़के ने कहा, बुद्ध तो फिर इसका मतलब है कि हमें लक्ष नहीं बनानी चाहिए, क्योंकि लक्ष बनाना भी तो महत्वा का अंक्षा ही है। इस पर बुद्ध ने कहा, जीवन में लक्ष बनाना कोई गलत बात नहीं है, लेक लक्ष बनाईए और उस लक्ष की प्राप्ति के लिए कड़ी मेहनत करिए, लेकिन साथ ही साथ आपको इस बात का भी ज्यान होना चाहिए, कि आप अभी वर्तमान में जी रहे हैं और वर्तमान ही सत्य है। बुद्ध ने आगे कहा, तनाव का दूसरा सबसे बड़ा कारण ह जब व्यक्ति इर्श्या और जलन से भर जाता है तो उसका मन अंदर से सडने लगता है। इर्श्या एक आंतरिक घाव है, आंतरिक घाव यानि मन का घाव, व्यक्ति के शरीर का घाव तो भर सकता है, लेकिन मन का घाव कभी नहीं भर सकता। इसलिए व्यक्ति को दूसरे की खुशी और तरक्की से कभी इरश्या नहीं करनी चाहिए क्योंकि तनाव का कारण है इसके बाद बुद्ध ने तनाव का अगला कारण बताते हुए कहा कि अरुची पूर्ण काम करने से भी मन में तनाव पैदा होता है जो काम करना हमें पसंद ही नहीं है जिस काम में हमारी रुची ही नहीं है उस काम में हमारा मन लग ही नहीं पाएगा हमारा शरीर तो वहीं बैठा रहेगा लेकिन हमारा मन कलपनाओं की उड़ान भरेगा जिससे शरीर और मन के बीच दूरी पैदा हो जाती है और व्यक्ति तनाव ग्रस्त हो जाता है इसी लिए इनसान को हमेशा अपनी रुची के अनुसार ही कार्य करनी चाहिए अगर व्यक्ति ने ये पता कर लिया कि उसे कौन सा काम करना पसंद है और वो उसी काम को अपने जीवन का लक्ष बना लेता है तो फिर वो काम उसके लिए काम नहीं बलकि खेल बन जाता है फिर बुद्ध ने कहा तनाव का चौथा कारण होता है किसी दूसरे से अच्छाए रखना बुद्ध ने उस व्यक्ति की ओर इशारा करते हुए कहा एक पिता होने के नाते तुम्हारी अपने पुत्र से बहुत सी अपेक्षाए होंगी कि तुम्हारा पुत्र एक बहुत ही कामयाब इंसान बने तुम्हारा नाम रोशन करे जैसा तुम चाहते हो उस तरह का जीवन जीए तुम्हारी हर बात मानी लेकिन क्या आज तक कभी किसी की सारी अपेक्षाएं पूरी हुई है जब भी कोई व्यक्ति किसी दूसरे से कोई अपेक्षा रखने लगता है तो वो अंजाने में अपने लिए तनाव पैदा करने लगता है जरा सोचो कि अगर तुम्हारा बेटा तुम्हारे अनुसार काम नहीं कर रहा और वो नहीं बन पा रहा जो तुम उसे बनाना चाहते हो तो निश्चित रूप से तुम्हारे दिमाग को तनाव पकड़ लेगा तुम तनाव से भरा जीवन जीना शुरू कर दोगे और इस तनाव के बस में आकर तुम ऐसा व्यवहार करोगे ऐसी बाते करोगे कि तुम्हारा अपने पुत्र के साथ संबंध और भी खराब होता चला जाएगा इसलिए व्यक्ति को जितना हो सके उतनी कम अपेक्षाएं दूसरों से रखनी चाहिए और अगर पूरी तरह से तनाव मुक्त रहना है तो दूसरों से अपेक्षा रखना ही बंद कर दो इसके बाद बुद्ध ने कहा कि शारीरिक कष्ट भी इनसान के तनाव का एक कारण होता है जब व्यक्ति किसी शारीरिक पीडा से गुजर रहा होता है तो उसका पूरा ध्यान बस अपने उस शारीरिक दर्द पर होता है और वो पूरे दिन बस उसी के बारे में सोचता रहता है, जिससे उसका मन दुख के विचारों से भर जाता है और ऐसी स्थिती में व्यक्ति तनाव ग्रस्त रहने लगता है। यह सुन उस व्यक्ति ने कहा कि हे बुद्ध शारीरिक दुख तो किसी भी व्यक्ति को हो सकता है। तो फिर क्या हुआ? व्यक्ति जीवन भर तनाव में ही जिएगा। इसका जवाब देते हुए बुद्ध ने कहा कि इनसान को ये बात समझनी चाहिए कि हमारा जीवन दुखो अंग है। कोई इनसे बच नहीं सकता। बस किसी किसी के जीवन में ये समय से पहले आजाती है तो किसी के बाद में आती है लेकिन बीमारी आती सबको है। जब इंसान का मन इस बात को अच्छे से समझ लेगा तो फिर वह अपनी बीमारी के बारे में सोच-सोच कर ज्यादा तनाव नहीं लेगा क्योंकि यह हमारे जीवन का अभिन्न हिस्सा है और इसके लिए व्यक्ति को शारिरिक रूप से भी अभ्यास करते रहना चाहिए। अपने जीवन में व्यायाम और स्वस्थ जीवन शैली को भी जगह देनी चाहिए। ताकि उसका शरीर लंबे समय तक निरोगी रहकर सही से काम कर सकें। तनाव का अगला कारण होता है अपनी योजनाओं को समझने के लिए समय न देना। इंसान को कोई भी काम शुरू करने से पहले उसके अच्छे और बुरे परिणामों के बारे में ठीक से सोच विचार कर लेना चाहिए। आप लोगों ने ये कहावत तो सुनी होगी कि आलसी इंसान के शरीर का सबसे बड़ा शत्रू है। पर करना एक आदत है। इसलिए व्यक्ति ना चाहते हुए भी बार बार अपनी इस आदत का शिकार बन जाता है। और काम को टालता रहता है। और फिर जब काम की समय सीमा पास आ जाती है तो वह तनाव से भर कर काम को पूरा करने का प्रयास करता है। इसलिए तनाव मुक्त रहने के लिए व्यक्ति को काम को टालने की आदत छोड़नी पड़ेगी। और ये तभी संभव है जब व्यक्ति काम को समय से पहले खत्म करने का निश्चे करें। सबसे आखिरी और सबसे प्रमुक कारण जो तनाव का होता है वो है ज्यादा सोचना। लगातार सोचते रहना भी एक बिमारी है और ये उस व्यक्ति में सबसे ज्यादा पाई जाती है जो कपोल कल्पनाए करता है, जो अतीत की घटनाओं और भविश्य की बातों के बारे में सोचता रहता है, जो बेवजह के अनुमान लगाता रहता है। इसलिए व्यक्ति को ज्यादा सोचने की आदत पर लगाम लगाना चाहिए। इसके लिए जितना हो सके खुद को काम में व्यस्त रखना चाहिए और हर दिन ध्यान का अभ्यास करने को अपने जीवन का हिस्सा बना लेना चाहिए। बुद्ध के मुह से यह सारी बातें सुनकर उस व्यक्ति ने हाथ जोड़ कर कहा। अगर तुम इतनी सारी बातों का पालन नहीं कर सकते तो इसके लिए एक बहुत ही आसान विधी है। सिर्फ भोजन ही करो, उसके पूरे स्वाद का आनंद लो, उसी अनुभव करो। जब चलो तो अपना पूरा ध्यान सिर्फ चलने लगा दो। इससे तुम्हारा मन और तुम्हारा शरीर दोनों एक जगह पर केंदरित रहेंगे। दोनों के बीच दूरी पैदा नहीं होगी जो की तनाव का मुख्य कारण होती है। आज की युवा पीड़ी एक ही समय पर दो-दो-तीन-तीन काम करने के आदी हो चुकी है जैसे फोन पर बात करते हुए गाड़ी चलाना, खाना खाते हुए टीवी देखना और फिर इनकी शिकायत रहती है कि मैं तनाव में जी रहा हूँ, मेरा मन शांत नहीं रहता है, मैं च पूर्ण रूप से एक ही समय पर दो कामों पर ध्यान कभी नहीं लग सकता, इसलिए जहां तक संभव हो सके एक समय पर सिर्फ एक ही काम करने का प्रयास करें, वो भी पूरे ध्यान के साथ, आशा करता हूँ कि आपको इस कहानी से काफी कुछ सीखने को मिला होगा, धन्यव अब्सक्राद